चात्रो आई इस वीडियो में जानेंगे फिसिस क्लाश्ट वेल्ट का इंपर्टन निमेरिकल 3.4 गुड़े दस्की गात माइनस 7 कुलाम के आभेश को अनन्द से किसी बिन तक लाने में 1.7 गुड़े दस्की गात माइनस 5 जूल कारी करना पड़ता है उस बिन्द पर वैदुत विभाव क्या होगा जैसे हमारे पास में एक पॉइंट है यहाँ पर 1 मिनट जैसे हमें यहाँ पर कोई क्यूं आभेश रखा हुआ है और यह क्यूं दिया हुआ हमको कितना 3.4 गुड़े दस्की गात माइनस 7 कुलाम उसको हमें लाना है किसी बिन्द तक तो यहां बिन्द तक लाएंगे तो डबलू वर्क करना पड़ेगा तो डबलू कार कितना करना पड़ रहा 1.7 इंटू 10 की गात जो है कितना दिया हुआ है माइनस 5 जूल कार करना पड़ रहा है तो आप बताएए कि उस बिंद पर विभाव क्या है तो हमको यहाँ पर देखो आभेश कितना दिया है 3.4 गुड़े 10 की गात माइनस 7 कूलाम हमको कार कितना करना पड़ता है 1.7 इंटू 10 की गात माइनस 5 जूल मुझे निकानना है क्या विभाव तो बैदित विभाव बी बराबर का फार्मूला होता है कांक आभेश कोनन से लाने में जो कारी करना पड़ता है उसे विभाव कहते बी बराबर डबलू बटे क्यूं तो यहाँ पर देखेंगे डबलू डबलू का मान कितना है 1.7 इंटू 10 की गात माइनस 5 और क्यूं का मान 3.4 गुड़े दसकी गात माइनस 7 तो यहाँ दसमलो अटा देंगे सत्त्रा एककम सत्रा सत्रा दूनी 34 तो कितना आएगा इधर देखेंगे 1.2 इंटू 10 की पावर माइनस 5 नीचे से माइनस 7 उपर जाएगा प्लस 7 तो 1 अपान 2 इंटू साथ में से 5 गया 2 यानि 10 की गात 2 का मतलब कितना सव तो यह कम दो दू पंचे 10 50 बोल्ट विभवांतर का मातर क्या विभव का मातर क्या होता तो हमारा यहाँ पे विभव कितना आगया 50 विभव कितना आया तो यह वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए चैनल पर नया सस्क्राइब करिए धन्यवाद